एलो फ्रेंस वेलकम बेक टू टेक्निकल नरवार तो दोस्तो हम बेट कर रहे थे वन फ्लस की जैड सीरिज का और यहां पर आईक्यू नो एनांस्मेंट कर दिया है कि 19 माई को चाइना के अंदर आईक्यू जैडवन स्मार्ट फोन को लॉंच करने वाला है दोस्तो यह वर्ल्ड का एक ऐसा पहला डवाइस होगा जिसकी अंदर आपको मीडिया टेक्ट डायमेंसिटी 1000 का चिपसेट देखने को मिलेगा अपर आपको Dual 5G मोड की कनेक्टिविटी देखने को मिलने वाली है और दोस्तो मीडिया टेक्ट का जो चिपसेट होता है वो कापी चीफ प्राइज में देखने को भी मिल जाता है जो कि आने वाले समय में Qualcomm को कापी बड़ी ठकर देने वाला है और दोस्तो लाश्ट स्मार्टपॉन Redmi Note 8 Pro में आपको मीडिया टेक्ट की तरफ से बहुती कम प्राइज की अंदर गजब का परफॉर्मेंस देखने को मिला था तो चलिए गाईज बात कर लेते हैं Bevo IQ Z1 स्मार्टपॉन के कुछ कनफर्म स्पैसिफिकेशन के बारे में तो दोस्तो वीडियो कापी ज़्यादा इंटेस्टिंग होने वाली है तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिए तो चलिए गाईज बिना टाइम वेस्ट की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं स्पॉन की डिस्प्ले के वारे में तो इसके अंदर आपको 6.7 इंच का फुल HD पलस एक पंचॉल डिस्प्ले पैनल देखने को मिलने वाला है यहापर आपको 144 इर्ट का रेफरेश रेट देखने को मिलेगा जिसको आप मन मुताविक कंट्रोल कर सकते हैं तो कि इस डिवाइस के अंदर आपको 60 इर्ट, 90 इर्ट, 120 इर्ट और 144 इर्ट का रेफरेश रेट वाला सपोर्ट देखने को मिलेगा तो अगर आप PUBG खेल रहे हैं तो High Reference Rate के साथ गेम केल सकते हैं ताकि आपको एक अच्छा Experience देखने को मिले तो इसके अंदर आपको MediaTek Dimensity 1000 Plus का एक Powerful Chipset देखने को मिलने वाला है योकि 5G Connectivity को सपोर्ट करेगा वहीं पर अगर वात करें स्पॉन के केमराज के वारे में तो इसके अंदर आपको Quadrier Camera Setup देखने को मिलेगा जिसका Primary Sensor होगा 64 Megapixel का और इसी के साथ एक Ultra Wide Angle Lens, Telephoto Lens and Depth Sensing Sensor भी देखने को मिलने वाला है वहीं पर अगर वात करें सेलपी केमराज के वारे में तो इसके अंदर आपको 32 Megapixel का एक सिंगल पंचॉल सेलपी केमरा देखने को मिलेगा इसको Right Corner में Shift किया गया है और आप बात करते हैं स्पॉन की Ventry के वारे में तो इसके अंदर आपको 4500 MHz की एक Powerful Ventry देखने को मिलेगी तो कि 44 Watt के Super Watt Charging को सपोर्ट करती है और इंदा वाक्स आपको 44 Watt का Fart Charger भी मिल जाएगा और आप फाइनली बात करते हैं स्पॉन की प्राइजिंग के वारे में तो दोस्तो इस फॉन का Waste Brand यानी की 60 GB, 128 GB आपको 22,000 रुपीज में इंडिया के अंदर देखने को मिल जाएगा जी आँ दोस्तो ये स्मार्टफोन लगवग 22,000 रुपीज में इंडिया के अंदर देखने को मिलने वाला है इंडिया लॉंच डिट के वारे में बात करें तो ये स्मार्टफोन जून के मन्त में इंडिया के अंदर लॉंच हो सकता है आपको ये smartphone कैसा लगा मैं comment करके जरूर बताएं एंड इस device के वारे में और भी latest जानकारी के लिए हमारे channel को जरूर subscribe करें आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को like करें और दोस्तों के साथ share करें तो हम मिलेंगे आपसे एक और new interesting वीडियो में तब तक के लिए good bye